नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कमलेश एंड स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे इस सक्सेस लाइफ यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, बहुत लोगों का प्रॉब्लम होता है कोई भी चीज़, कोई भी आदत को भूलने के या फिर छुटकारा पाने की। अगर आपके पास भी कोई ऐसा बुरी आदत है और जिसको आप छोड़ना चाहते हो तो किन किन तरीकों से आप छोड़ सकते हैं, कैसे आप छोड़ सकते हैं, इसके लिए कौन आपका हेल्प करेगा, हर एक चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। अगर आप भी चाहते हैं बुरी आदतों से छुटकारा पाने के लिए तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा एंड इस वीडियो को पूरा देखिए और आपको पता चल जाएगा कि किस तरीके से हम कोई भी आदत को, चाहे जितना भी पुरानी हो आदत हो, आप उससे कैसे छुटकारा पा सकते हैं। आज के इस वीडियो में हर एक चीज़ मैं आपको बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जीवन में कई बार आपको ऐसी आदतें लग जाते हैं जो बचपन से लेकर जवानी तक और जवानी से लेकर बुढ़ापे तक आपका साथ नहीं छोड़ती है। कई बार वो आदतें बहुत ही छोटी छोटी सी होती है, उनका आपके जीवन पर बहुत ज़्यादा कोई असर नहीं पड़ता है। लेकिन कई बार कुछ छोटी छोटी सी आदतें धीरे धीरे करके बड़ी हो जाती है, लेकिन फिर आपके लाख चाहने और परेशान होने के बाद भी वो आदतें आपसे अलग नहीं होती है, जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा तकलीफ में आ जाते हैं। जीवन में आप सारे काम कीजिए, किसी भी काम को करने में कोई गलत बात नहीं है, लेकिन जब आप अपनी लिमिट क्रॉस करके किसी काम को बार बार करते हैं, उसे अपनी आदत बना लेते हैं, तो वो फिर गलत हो जाता है। किसी भी काम को पहली बार आप यही सोच कर करते हैं कि एक बार ट्राई कर लूँगा, उसके बाद कभी नहीं करूँगा। दूसरी बार आप ये सोचते हैं कि चल एक बार फिर से कर लेता हूँ। तीसरी और चौथी बार कोई आपका अपना आपके पास आता है और उसे आपको करने के लिए मजबूर कर देता है और आप उसे कर देते हैं और धीरे धीरे करके वो इतनी बार हो जाता है कि आपको उसकी आदत लग जाती है और आपको पता भी नहीं चलता है कि जब आपको एक बार उसकी आदत लग गई फिर आप उसको बिना किए रह नहीं पाते। अब चाहे वो झूठ बोलने की आदत हो, किसी को धोखा देने की आदत हो, शराब पीने की आदत हो या फिर सिगरेट पीने की आदत हो, किसी भी प्रकार की आदत आपके जीवन के लिए बुरी है, गलत है। ये बात आपको बहुत अच्छे से पता है, आपका बहुत ज़्यादा नुकसान ही है, ये बात भी आपको बहुत अच्छे से पता है, लेकिन आप उसे ख़त्म नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि आपको आदत लग चुकी है। आप सोच कर देखिए कि सिगरेट पीते पीते ये बोलने से कि ये मेरी लास्ट सिगरेट है, इसके बाद नहीं पीऊंगा, क्या किसी व्यक्ति ने आज तक सिगरेट छोड़ी है?
शराब छोड़ी है या फिर और बुरा काम छोड़ा है? नहीं छोड़ा है ना? फिर सोच कर देखिए कि आप ऐसे क्यों बोलते हैं कि आपकी आदतें भी इस प्रकार से बोलने से या फिर कमेंट करने से छूट सकती है। बिल्कुल नहीं। इंसान की एक और आदत होती है जो शायद आज से नहीं, जब से पृथ्वी बनी होगी, मनुष्य बना होगा, तभी से चली आ रही है, और वो ये है कि अपने आप से झूठ बोलने की आदत, अपने आप को धोखा देने की आदत। और इसलिए तो शायद आप भी अपने आप को कई बार धोखा देते रहते हैं, सोचते रहते हैं कि सिर्फ बोलने से आप ये कर जाएंगे, जबकि आपको भी पता है कि आप उस बुरी आदतों को छोड़ नहीं पाए हैं और ना ही कभी छोड़ पाएंगे। यदि वाकई में आप उन बुरी बातों को, उन बुरी आदतों को छोड़ना चाहते हैं तो आपको वाकई में आज और अभी इसी वक्त से फैसला लेना होगा कि आज के बाद मैं उस चीज़ को, उस काम को कभी नहीं करूँगा। यदि आपने आज अपने आप से वादा किया है तो क्या आज, कल, परसों, एक सप्ताह, एक महीना आप अपने आप पर कंट्रोल कर पाए? अपने आप से पूछिए, और यदि कंट्रोल नहीं कर पाए फिर वही चीज़ करी तो आपने आपको एक जगह पर बैठाइए और अपने आप से पूछिए कि आप उस चीज़ के बिना आपका जीवन चल नहीं सकता, उसकी वजह से जो आपका जीवन खराब हो रहा है, तो क्या आप ऐसे ही अपने जीवन को खराब होने देंगे? माना कि पहले पहले आपको उन चीज़ों को करने में बड़ा मज़ा आता था, बड़ा अच्छा लगता था, आपको जन्नत वाला फीलिंग आती थी, लेकिन आपको खुद पता है वो चीज़, वो आदत जो जन्नत नहीं है बल्कि वो जहन्नुम है, और आप खुद अपने आप को उस जहन्नुम से बाहर निकाल सकते हैं। अपने आप से वादा करिए कि जब तक मेरी मरने जैसी हालत नहीं हो जाती मैं उस चीज़ को, उस काम को कभी नहीं करूँगा। मुझे बहुत अच्छे से पता है कि जब आप किसी चीज़ को छोड़ने की कोशिश करते हैं तो वही चीज़ बार बार आपके सामने आती है, आपको वही चीज़ बार बार करने का मन करता है। लेकिन आप अपने आप को मनाइए और समझाइए, सजा दीजिए कि ये चीज़ गलत है, मतलब गलत है। याद कीजिए कि कुछ दिनों पहले भी तो आपने किसी अपने मित्र, दोस्त, यार को कहा होगा कि बस यार बहुत हो गया, अब मुझे इसे छोड़ना ही होगा, मैं इसे छोड़ दूंगा, लेकिन अभी तक इसे आप छोड़ नहीं पा रहे हैं। क्यों? अपने आप से प्रश्न कीजिए। याद रखिए कि सिर्फ आपके अलावा दुनिया में कोई ऐसा इंसान नहीं है जो आपके आदतों को छुड़वाने में आपकी मदद कर सकता है। किसी भी गलत आदत को छोड़ने के लिए सकारात्मक रवैया अपनाना बहुत ज़रूरी है। अपना ध्यान गलत आदत से हटाने के लिए खुद को बिजी रखें। खुद को किसी मनपसंद एक्टिविटी जैसे खेल, बुक्स, मूवीज इत्यादि में व्यस्त रखें। कोशिश करें कि आपको अकेले ना रहना पड़े। आपकी मदद एक ही इंसान कर सकता है और वो हो आप खुद। तो वादा कीजिए अपने आप से और छोड़ दीजिए इन बुरी आदतों को। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को बहुत ज़्यादा तक शेयर कीजिए और एक लाइक ज़रूर बनता है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं इसी तरीके का वीडियो देखने के लिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ, सक्सेस लाइफ।